Hey guys, how are you all? Welcome to Study IAS. Study IAS में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि आप लोगों को पता है, हम यहाँ पर Indian art and culture cover कर रहे हैं, जो कि NITIN SINGHANIA द्वारा लिखी गई बुक है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है from the view point of UPSC, क्योंकि यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है, और काफ़ी हद तक क्वेश्चंस कवर होते हैं। इसलिए हम यहाँ पर सबसे हट कर इस तरीके से हमने इसको, इस सीरीज़ को चलाया है कि आपको डिटेल्ड में सारी चीज़ें मिल गई हैं, ठीक है। चैप्टर नंबर 13 को कवर कर रहे हैं, चैप्टर नंबर 13 को आज हम एंड कर देंगे इस लेक्चर में, ठीक है। और इस तरीके से कवर करा गया है चैप्टर नंबर 13 तक। आप देखोगे, बुक भी देखोगे साथ में, तो कहोगे कि हाँ सारी चीज़ें जो हैं कवर कर दी गई हैं, जितनी भी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं बुक्स के, then वो सारी चीज़ें यहाँ पर कवर कर दी गई हैं। तो आ, आप यहाँ पर पूरी सीरीज़ को देखिए बिंदास तरीके से और साथ-साथ नोट्स बनाते रहिए। तो अभी हम लास्ट लेक्चर की बात करते हैं, जो प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या-क्या डिस्कस किया है। We have discussed about Jain literature, Jain Agams and Sikh literature, all about the Sikh literature, all about the Dravidian lit-, literature and, uh, the types of literature which are came into, uh, Dravidian literature. We have discussed about that also, that Tamil or Sangam literature, Malayalam literature, Telugu literature, Kannada literature. Okay, the last topic of the previous lecture is Kannada literature. तो आज हम कन्नड़ लिटरेचर के बाद से स्टार्ट करने वाले हैं अपना मिडीवल लिटरेचर। मिडीवल लिटरेचर को कवर करेंगे। उसके बाद मिडीवल लिटरेचर में जो हमारे आते हैं पर्शियन, उर्दू, हिंदी और उसके dialects. Then we will cover modern literature and, uh, Hindi, Bengali, Odia, Assamese literature, Gujarati, Rajasthani, Sindhi literature and then Kashmiri literature, Punjabi literature and at the last we will cover Marathi literature. ठीक है, कुल मिला के यहाँ पे आज इंटरेस्टिंग लेक्चर होने वाला है। सारी चीज़ें बिल्कुल डीपली आपको समझने को मिलेंगी, ठीक है। और जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इसमें, इंपॉर्टेंट जो सारी चीज़ें होंगी वो यहाँ पर हाईलाइट कर दी गई हैं। Then you can make notes of that. Okay, so start करते हैं। स्टार्ट करने से पहले चलते हैं अपने सबसे पहले, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम्स होती है guys, if you have any problems regarding your preparation और UNACADEMY plus, plus subscription, तो आप गाइज यहाँ पर हम लोगों से कांटेक्ट कर सकते हैं on the various social media platforms of Study IAS। Telegram join कर सकते हैं, इंस्टाग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, Facebook, and you can also mail your problems. So guys यहाँ पर अपनी प्रॉब्लम्स को सेंड कर सकते हैं, we will sort it out. Okay, now चलते हैं अब हम लोग most important information about UNACADEMY, that, uh, यहाँ पर बैचेस हैं, कुछ इंपॉर्टेंट बैचेस जो कि स्टार्ट होने वाले हैं सिक्स्थ ऑफ जुलाई से UPSC के, तो उनके बारे में हम कुछ बात करने वाले हैं कि how to take UNACADEMY plus subscription and, uh, कि किस तरीके से आपको जो है डिस्काउंट कोड इस्तेमाल करके आपको यहाँ पर डिस्काउंट वगैरह मिल सकता है। तो we will discuss about this. So guys चलते हैं अपने वहाँ पर। नाउ तो गाइज यहाँ पर आप लोगों को पता है जैसे कि अनअकैडमी इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है, तो गाइज यहाँ पर तीन बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं UPSC CSE 2020 और 21 के लिए। सिक्स ऑफ जुलाई से जो है बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं। अगर आप चाहते हैं then you can get your subscription, अपना आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। इंडियाज़ के टॉप एजुकेटर्स आपको यहाँ पे पढ़ाएंगे, ठीक है, आपको गाइड करा जाएगा इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। तो आप जाके यहाँ पर सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं इनका। और आप देखोगे ये जो बैचेस हैं ये तीनों ही लैंग्वेजेस में अवेलेबल हैं। तो गाइस आप जिसमें भी कंफर्टेबल हो you can go for it. आप देख सकते हो बाइलिंगुअल जीएस बैच कोर्स है, हिंदी जीएस बैच कोर्स है, इंग्लिश जीएस बैच कोर्स है, ठीक है, तीनों ही लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। आप जिसमें भी कंफर्टेबल हो सकते हो उसको आप लेना चाहो आप ले सकते हो। उसके बाद गाइज यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप 24 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हैं या फिर 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, this is totally up to you guys. अगर आप यहाँ पर डिस्काउंट कोड इस्तेमाल करते हैं, क्या UPSC YT, अगर आप यहाँ पर UPSC YT ये डिस्काउंट कोड इस्तेमाल करते हैं then you will get 10% extra off, ठीक है, एक्स्ट्रा ऑफ मिल जाएगा आपको अगर इसी कोड इस्तेमाल कर सकते, ये ये कोड इस्तेमाल करते हैं तो। गाइज यहाँ पे सीधी सी बात है, हर एक को डिस्काउंट चाहिए होता है, तो हमें क्यों नहीं चाहिए होगा, तो ये डिस्काउंट कोड ज़रूर इस्तेमाल करें in order to get extra discount. Okay, now करते हैं अपना जो मेन टॉपिक है उसको आज कवर करते हैं, ठीक है। चलते हैं आप लोग MEDIEVAL LITRATURE के ऊपर। तो let's jump on to our medieval literature. Now here is our topic medieval literature, which, uh, यहाँ पर जो जिसका हम आज डिस्कशन करने वाले हैं। We will discuss about the holistic topic of medieval literature और जो जो इसके अंडर में आता है उनको भी हम कवर करने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जो सेवरल डिफरेंट ट्रेंड्स हैं यहाँ पर एमर्ज होते हैं मिडिवल पीरियड में, जो कि अफेक्ट करी जिन्होंने काफ़ी सारे लैंग्वेजेस को और उसके साथ डायलेक्ट्स को जो कि एमर्ज हुए उस टाइम पे। Now what is dialect, है ना, डायलेक्ट क्या है? Dialect is a particular form of language which is belong to specific region और अ सोशल ग्रुप। किसी भी एक पर्टिकुलर रीजन के जो भी हमारी देशी भाषा जिसे कहते हैं, देसी मत समझना, देशी भाषा जो होती है उसे हम डायलेक्ट कहते हैं। डायलेक्ट के बारे में मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है, तो अब आपको याद रहना चाहिए डायलेक्ट्स के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर और क्या बात हो रही है, जो मेजर चेंजेस हैं वो एमर्ज यहाँ पर कब हुए, मेजर चेंजेस एमरजेंस हुए, जब पहले एमरजेंस हुआ पर्शियन, हमारा जो पर्शियन आया, ठीक है, पर्शियन कब आया हमारा मिडिवियल लिटरेचर के टाइम पर, ठीक है। तो जो मेजर चेंज था वो क्या था, जो पर्शियन आया, पर्शियन आए, ठीक है, उसको दिल्ली सल्तनत का टाइम चला, कोर्ट मुगल कोर्ट्स का टाइम चला, जिसके बारे में हम अभी हम डिस्कस करेंगे दिल्ली सल्तनत के बारे में, जो भी हमारे जो रूलर्स थे उनके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ जो ये पीरियड है ये क्या बताता है, जो हिंदी है वो डेवलप हुई किससे, एक एंशिएंट अपभ्रंश लैंग्वेज, जिससे हमने जो हमारा लैंग्वेज चैप्टर था, ठीक है, लैंग्वेज चैप्टर में हमने ये कवर करा है अपभ्रंशा लैंग्वेज के बारे में। तो हिंदी जो हमारी डेवलप हुई है वो हमारी अपभ्रंशा लैंग्वेज से आई है। तो guys note it down that Hindi language is emerge from Apabhramsha language. Okay, now come to the next slide.
सबसे पहले हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं पर्शियन के बारे में। अभी हम पर्शियन आए, पर्शियन का इमरजेंस जो हुआ वो सबसे बड़ा चेंज था मिडीवल लिटरेचर का। तो पर्शियन क्या थे, ठीक है, अब पर्शियन के बारे में बात करते हैं। ऑल दो जहाँ पे जो पर्शियन के पर्शियन लैंग्वेज की जड़ थी ये बिल्कुल इतनी पुरानी थी जितनी हमारी SANSKRIT थी, यानी कि बिल्कुल सेम है SANSKRIT, यहाँ पर इतना ही पुराना हमारा पर्शियन लैंग्वेज था। इंडिया में आया ये किसके साथ, टर्क्स और मंगोल्स के साथ आया इन द ट्वेल्थ सेंचुरी। एक जो फाइनेस्ट पर्सन पोएट हैं, एक फाइनेस्ट पोएट हैं पर्शियन के, वो यहाँ पर कौन है, अमीर खुसराव देहलवी। और ये अमीर खुसराव ऑफ दिल्ली जिसे कहते हैं, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम इस दीवान, यानी कि क्या क्या लिखा है ना, दीवान तो लिखा ही था। दीवान क्या होता है, कलेक्शन ऑफ पोइट्री। अब पर्शियन में इन्होंने कलेक्शन ऑफ पोइट्री तो लिखी थी, साथ ही साथ इन्होंने नूह सिफिर को भी लिखा। उसके बाद मसनवी दुवल रानी खिजर खान लिखा, ठीक है, एक ट्रेजिक लव पोयम है जो ये हमारा आप देख सकते हैं, ये चीज़ इन्होंने लिखी। उसके बाद जियाउद्दीन बरानी, ये एक अमंग्स द टॉप हिस्टोरियंस थे, ठीक है, टॉप हिस्टोरियन में एक यहाँ पर एक गुने चुने एक हिस्टोरियन थे उस पीरियड के, जिन्होंने तारीख ए फिरोज शाही को लिखा। उसके बाद जो सेवरल ट्रैवल अकाउंट्स थे, ये भी इन्होंने भी यहाँ पर जो है लिखे गए कुछ फेमस ट्रैवलर्स के द्वारा, ठीक है, ट्रैवल ट्रैवलिंग के बारे में कुछ चीज़ें लिखी गई। और जो फेमस ट्रैवलर, सबसे बड़े ट्रैवलर कौन है, इब्न बतूता, जिनके बारे में आपने काफ़ी बार कवर भी किया होगा, ठीक है, जो कि एक मोरक्कन ट्रैवलर थे। इन्होंने एक्सप्लेन किया क्या चीज़ सोशल और पॉलिटिकल सिनेरियो उस पीरियड का, यानी कि सोशल और पॉलिटिकल में क्या रिलेशन था, इस चीज़ को उन्होंने वहाँ पर एक्सप्लेन किया। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, अब जो ये प्रोडक्ट और डिसेमिनेशन था लिटरेचर का, यानी कि जो हमारी लिटरेचर था, इसलिए जो किस तरीके से फैल रही थी, जो इसका फैलाव था पर्शियन में, ये मुगल पीरियड के साथ हुआ। इसने शॉर्ट अप किया मुगल पीरियड को। अब जो मुगल एम्परर थे बाबर, अब मुगल एम्परर कौन थे, बाबर। इन्होंने क्या लिखा, तुजुक ई बाबरी, टर्किश में लिखा है इन्होंने, जो कि एक ऑटोबायोग्राफी थी। और यहाँ पे इन्होंने एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताई थी मुगल कॉन्क्वेस्ट ऑफ इंडिया के बारे में। अपना जो ये तुजुक ई बाबरी है इसके अंदर ये चीज़ें बताई गई थी। एक one of the greatest source है पीरियड ऑफ जहांगीर का, ठीक है, जब जहांगीर का शासन चल रहा था तो जहांगीर के टाइम पर इन्होंने एक, जहांगीर के टाइम पे एक ग्रेट सोर्स क्या बताया जा रहा है, वो है तुजुक ई जहांगीरी। एक अनदर इंपॉर्टेंट वर्क है हुमायूं के टाइम का, हुमायूं नामा, जो कि एक अकाउंट ऑफ हिज लाइफ, इन्होंने इस चीज़ में क्या बताया था, इसमें हुमायूं नामा में क्या चीज़ें बताई गई कि एक की, किसकी एक जो रूलर है उसकी लाइफ के बारे में और उसका जो स्ट्रगल है कि उसको कितनी सारी झंझटें झेलनी पड़ती हैं एक किसी राज्य को हासिल करने में, ठीक है। और ये लिखी किसके द्वारा गई, उनकी एक आधी बहन कही जाती है, ठीक है, हाफ सिस्टर कही जाती है हुमायूं की, गुलबदन बेगम के द्वारा यहाँ पर ये लिखा गया। उसके बाद जो ग्रेटेस्ट एम्परर हैं इस पीरियड के वो थे अकबर, ठीक है। अब जो हमारे पर्शियन टाइम के जो ग्रेटेस्ट एम्परर थे वो थे अकबर। और एनी अकबरी और अकबरमा लिखा गया है कोर्ट के द्वारा, कोर्ट हिस्टोरियंस के द्वारा इनके, जो कि कोर्ट हिस्टोरियन कौन था, अबुल अबू फजल के द्वारा यहाँ पे ये दोनों चीज़ें लिखी गई। और ये एक बेस्ट एग्जाम्पल है लिटरेचर का, पूरे इस पीरियड का, पूरे एंटायर पीरियड का। This is the best example of the literature. Now come to the next slide.
अब यहाँ पे बात करते हैं जो दो मेजर एग्जाम्पल्स हैं वो है महाभारत। महाभारत क्या हुआ था उस टाइम पे जो ट्रांसलेट करा गया था पर्शियन में, जब उसे ट्रांसलेट करा पर्शियन में तो उसे क्या क्या कहा था, Razmnama. Note it down, this is the important point that कि यहाँ पर जो महाभारत था पर्शियन टाइम पे उसको ट्रांसलेट करा गया, देन वो क्या कहलाया, Razmnama. Then next point is जो one of the highly illustrated work था इस पीरियड का वो था यहाँ पर हमजानामा। हमजानामा जो कि डिपेक्ट करता था एक माइथिकल पर्शियन हीरो, यानी एक पर्शियन हीरो के बारे में, और वो कौन थे हीरो, आमिर हमजा के बारे में यहाँ पर हमजानामा में सारी चीज़ें बताई गई थी। कुछ अदर मेजर राइटर्स थे इस पीरियड के, जैसे कि बदौनी, जिन्होंने एथिक्स के बारे में लिखा, जो पॉलिटिकल रूल्स थे वो कौन से सही कौन से गलत, इन चीज़ों के बारे में बताया। साथ ही साथ थे फैजी, जो कि कंसीडर करेगा एक पर्शियन पोइट्री के मास्टर थे यहाँ पर फैजी। कुछ टेक्स्ट जो है वो प्रोड्यूस करा गया शाहजहाँ के टाइम पर, स्पेशली अबाउट द एम्परर, जैसे कि यहाँ शाहजहाँ नामा लिखा गया इनायत खान, यहाँ पर उसको उस चीज़ के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। औरंगजेब के पीरियड में जो कुछ सेवरल सैतरिस्ट थे, सैतरिस्ट क्या होते हैं गाइस, अगर आपको पता है तो जल्दी से नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। सैतरिस्ट होते हैं व्यंग्यकार, जो कि व्याख्या करते हैं। कुछ व्याख्या थे, व्यंग्यकार थे जैसे कि मीर जफर जतल्ली, इन्होंने क्या लिखा, कुलियात यानी कलेक्शन ऑफ वर्सेस, ये चीज़ लिखी औरंगजेब के टाइम पे, औरंगजेब का जब रीन चला और औरंगजेब का जब शासन चल रहा था। उसके बाद टेक्स्ट जैसे कि तबकत ई आलमगिरी, यहाँ पर एक गुड आइडिया देती है किस चीज़ के बारे में, जो एटीन सेंचुरी का पीरियड था, एक बहुत अच्छा आइडिया देती है उस चीज़ के बारे में। और पदशनामा ये भी लिखा गया अब्दुल हामिद लाहौरी के द्वारा, और ये किस चीज़ के बारे में था, पदशनामा शाहजहाँ के बारे में था ये, ठीक है। नेक्स्ट अब आते हैं हम लोग उर्दू के ऊपर। पर्शियन लिटरेचर हमने कवर किया, now come to the Urdu literature. Urdu के बारे में जानते हैं आप। अब जो ये लिंग्विस्ट है, लिंग्विस्ट यानी कि भाषा वैज्ञानिक लोग थे, जो कि जो हमारे भाषा से रिलेटेड जो एक्सपर्ट्स लोग थे, इनके बीच में डिबेट हुई कि जो उर्दू डेवलप हुआ, ये डेवलप कब हुआ, इंटरेक्शन ऑफ पर्शियन और हिंदी के टाइम, यानी जब पर्शियन और हिंदी के बीच में, दोनों के बीच में इंटरेक्शन हुआ देन तब वो डेवलप हुआ। स्पेशली जब टर्किश आर्मी की बैटेक्स के टाइम पर यहाँ पर जो है बैरेक्स, बैटेक्स नहीं है बैरेक्स के टाइम पर जो है ये जो है एस्टेब्लिश हुआ। उसके बाद अमीर खुसराऊ जो थे, ये ऐसे यहाँ पर जो इन्होंने ऐसे राइटर थे जिन्होंने काफ़ी सारे टेक्स्ट लिखे थे उर्दू में, ठीक है, काफ़ी सारे टेक्स्ट लिखे थे उर्दू में यहाँ पर अमीर खुसराऊ ने। और यहाँ पर ये क्या थे, एक नेसेंट स्टेज थे इस पीरियड का, इस पीरियड का यानी शुरुआती, शुरुआती स्तर पर इन्होंने काम किया, ठीक है। अब यहाँ पर ये टी लिखा हुआ है, थोड़ी बहुत मिस्टेक हो जाती है जल्दी जल्दी टाइप करने में, तो गाइज ये अमित नहीं है, आमिर, अमीर खुसराऊ है, ठीक है। एक one of the greatest Urdu है, वो कौन है, मिर्ज़ा गालिब, ठीक है। ग्रेटेस्ट उर्दू मिर्ज़ा गालिब, जिसने कंपोज करा क्या, दीवान यानी कलेक्शन ऑफ पोइट्री उर्दू में ये चीज़ बताई मिर्ज़ा गालिब ने। कुछ अदर उर्दू पोएट्स हैं जैसे कि सौदा, दर्द, मिर्तकी और मिर। अब ट्वेंटियथ सेंचुरी की बात करें तो एक मेजर फिगर है उर्दू लिटरेरी। उर्दू लिटरेरी कौन है, इकबाल, जिन्होंने बंग ई दारा को लिखा। उसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा फेमस थे, सारे जहाँ से अच्छा भी इन्होंने लिखा, और यहाँ पर एक सेलिब्रेटिक नेशनलिस्टिक सॉन्ग बन के आया जो कि आज तक बहुत ज़्यादा फेमस सॉन्ग है। नेक्स्ट हिंदी और उसके डायलेक्ट्स के बारे में कवर करेंगे, हिंदी और जो उसके स्पेसिफिक रीजन में यहाँ पर भाषा बोली जाती थी उसके बारे में आप कवर करेंगे। हिंदी जैसे कि हम लोग को पता है आज के टाइम पर ये इवॉल्व हुई थी seven to and fourteen century में अपभ्रंशा से, जैसे हमने अभी के कवर किया था, अपभ्रंशा से हमारी हिंदी जो है एमर्ज हुई थी, जो कि इवॉल्व हुई थी PRAKRIT से। PRAKRIT ऐसी एज अ कॉमन लैंग्वेज यहाँ पे यूज़ करी जाती थी पहले, है ना। उसके बाद ये जो लैंग्वेज है इसको एक बहुत बड़ा बूस्टअप मिला। बूस्टअप इस तरीके से मान लो कि एक बहुत बड़ी ग्रोथ मिली, बहुत तेज़ी से बढ़ता गया भक्ति मूवमेंट के साथ, ठीक है, भक्ति मूवमेंट के साथ। फिर उसके बाद जो ब्राह्मण्स वगैरह थे, ये कॉमन पीपल थे यहाँ पे, वो SANSKRIT को इस्तेमाल नहीं करते थे। SANSKRIT का इस्तेमाल करना इतनी आसान बात भी नहीं थी। SANSKRIT बहुत ज़्यादा टफ लैंग्वेज थी, क्योंकि उसमें जो ग्रामर रूल्स वगैरह थे वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्टली फॉलो करे जाते थे। उसके बाद फॉर लॉन्ग टाइम जो हिंदी लिटरेचर था, ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा देखा SANSKRIT के साथ यहाँ पर, ठीक है। फिर उसके बाद जो पृथ्वीराज यहाँ पे पृथ्वीराज रासो थे, इन्होंने फर्स्ट हिंदी बुक लिखी, याद रखना, नोटेड डाउन करो इसको। पृथ्वीराज रासो थे, इन्होंने फर्स्ट हिंदी बुक लिखी और डॉक्यूमेंट करा लाइफ और चैलेंजेस जो कि फेस करे गए थे पृथ्वीराज चौहान के द्वारा, ठीक है। जो पृथ्वीराज चौहान जी के द्वारा जो लाइफ के चैलेंजेस वगैरह जो प्रॉब्लम्स फेस करी गई थी, ये सारी चीज़ें इन्होंने एक डॉक्यूमेंट करी एक हिंदी बुक में। ओके, नाउ जो ये बल्क था पूरे वर्क का, वर्क पोइट्री का, ये था भक्ति राइटर्स के द्वारा। जैसे कि यहाँ पे कबीर जी, यहाँ पे आपने सुना ही होगा कबीर जी का नाम, तो यहाँ पे कबीर एक फेमस राइटर थे, ठीक है, फेमस पोइटर पोएट थे, जिन्होंने यहाँ पर जो है दोहाज लिखते थे। सो दोहा से स्टार्ट हुए थे। जैसे कबीर के दोहे आज के टाइम पे भी फेमस हैं, कपलेट्स जिसे कहते हैं, ठीक है, कॉमन यहाँ पर आज के टाइम पे भी कबीर के दोहे काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं। उसके बाद तुलसीदास इस टाइम पे आए, ठीक है। तुलसीदास ने क्या प्रोड्यूस करा, इन्होंने भी कपलेट्स प्रोड्यूस करे जो कि यूज़ करेगा ब्रज में और पर्शियन के द्वारा यहाँ पे प्रकट करे गए। उसके बाद यहाँ पर ये एक इमोर्टल बने इन्होंने, क्यों यहाँ पर दिल में बस गए सबके एक रामचरितमानस लिखने के बाद। उसके बाद जो लॉर्ड कृष्णा की लाइफ थी, ये भी काफ़ी ज़्यादा सब्जेक्ट था काफ़ी सारे मिडीवियल पोएट्स का, ठीक है, काफ़ी सारे मिडीवियल मिडीवियल टाइम के जो पोएट्स थे लॉर्ड कृष्णा के बारे में भी काफ़ी ज़्यादा लिखते थे। जैसे कि सूरदास जी हो गए, सूरदास जी यहाँ पर इन्होंने सूरसागर लिखा, कृष्ण जी की जो बचपन है, बचपन की जो हरकतें थी, गोपियों के साथ हरकतें थी, तो वो सब चीज़ों को उन्हें उन्होंने कंपाइल करके चीज़ें लिखी। उसके बाद आए हमारे मीराबाई। मीराबाई एक फेमस वुमेन थी जिन्होंने जो लॉर्ड कृष्णा के बारे में लिखा ही लिखा, साथ में एक भक्ति पोइट्री लिखी। और उसके बाद बिहारी सतसई, बिहारी सतसई लिखा, जिसमें इन्होंने यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ इसके रिगार्डिंग। नेक्स्ट आता है हमारा मॉडर्न लिटरेचर, ठीक है। मिडीवियल लिटरेचर को हमने कवर कर लिया, देखा कितना ईजी था, लगती है बस खाली टफ कि हाँ ये सारी चीज़ें हैं, अगर आप समझते जाओगे तो बहुत ईजी है। तो मिडीवियल लिटरेचर हमने कवर किया। नेक्स्ट आते हैं हम लोग हम, हम लोग अब मॉडर्न लिटरेचर पर। मॉडर्न लिटरेचर को कवर करते हैं। अब जो ये पीरियड था मॉडर्न लिटरेचर का, ये क्या कहलाता था, आधुनिक काल, एक टर्म जो कि ज़्यादातर यूज़ होता है हिंदी में। उसके बाद जो हिंदी ये एमर्ज हुई एक one of the major language North India में, नॉर्थ इंडिया में सबसे तेज़ी से जो ये हिंदी हमारी एमर्ज हुई। और कुछ अदर लैंग्वेजेस जो कि यहाँ पर आ, मार्क में आई, जैसे कि बंगाली, बंगाली भी यहाँ पर काफ़ी हद तक जो है देखी गई। तो सबसे पहले हम लोग हिंदी की बात करते हैं।
जैसे जैसे ब्रिटिश आए, जो फोकस हुआ लिटरेचर का वो चेंज होता रहा, ठीक है, लिटरेचर का फोकस था वो चेंज होता रहा। भारतेंदु हरिश्चंद्र की बात करें, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा फेमस ड्रामा लिखा अंधेरी नगरी, सिटी ऑफ डार्कनेस के बारे में इन्होंने लिखा 1850 में। और ये इतना ज़्यादा फेमस प्ले हुआ कि ये इसे बार बार रिप्रोड्यूस करा गया, रिप्रोड्यूस करा गया सेवरल टाइम्स। ओके, एक अनदर फेमस, जो यहाँ पर एक another very famous nationalist work है वो है भारत दुर्दशा का, ठीक है, इसी टाइम पे, हिंदी के टाइम पे। और फिर उसके बाद एक अनदर मेजर राइटर हैं इस पीरियड के, एंड वो कौन है, महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी एक अनदर फेमस राइटर हैं हिंदी के टाइम के। उसके बाद अब मॉडर्न पीरियड की बात हो कि मॉडर्न पीरियड ऑफ हिंदी जो कि आधुनिक काल कहलाता है, यहाँ पे फोर सब सेक्शंस हैं, वो क्या क्या कहलाते हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं। Let us discuss about this. Four section यहाँ पर आपको देख सकते हैं, जैसे कि पहला है हमारा भारतेंदु युग and the time period is 1868 to 1893, and the second one is Dwivedi Yug and the time period is 1893 to 1918, and the third one is Chhayavad Chhayavad Yug and the time period is 1918 to 1937, and contemporary period जो 1937 से आज तक जो हमारा मॉडर्न पीरियड जिसे कहते हैं वो अभी चलता हुआ आ रहा है। तो ये सब चीज़ें जो हमारा बटा हिंदी जो है इस तरीके से जो है ये सब सेक्शंस में बटती बटी हुई है। उसके बाद अब जो मूवमेंट्स हैं जो कि हिंदी को एक नेशनल लैंग्वेज बना देते हैं, ठीक है, काफ़ी सारे मूवमेंट्स हुए जो कि हिंदी को एक नेशनल लैंग्वेज बनाया गया। उसके बाद ये भी देखा गया है जो लिंक था हिंदी का काफ़ी सारे रीजन्स में था। साथ ही साथ यहाँ पर स्पेयरहेड करा गया स्वामी दयानंद जी के द्वारा भी यहाँ पर इसको स्पेयरहेड करा गया, ठीक है, स्पेयरहेड यानी कि इस जो लैंग्वेज है उसको देखा गया। ऑल्दो इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें लिखी थी गुजराती में, और इनका जो स्वामी दयानंद जी का फेमस वर्क है हिंदी में वो है हमारा सत्यार्थ प्रकाश। उसके बाद काफ़ी सारे हिंदू ऑथर्स हैं जैसे कि मुंशी प्रेमचंद, स्पेलिंग थोड़ी बहुत गलत है गाइज, यहाँ पर जल्दी जल्दी टाइप करने में गलत हो गया है। सेवरल हिंदू ऑथर्स हैं जैसे कि मुंशी प्रेमचंद हो गए, सूर्यकांत त्रिपाठी हो गए और मैथिली शरण गुप्ता हो गए। तो यहाँ पर ये सारे जो है फेमस राइटर है जिनके बारे में आप हम बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं। तो इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हिंदी में, ठीक है, हिंदू ऑथर्स थे, हिंदी में लिखी काफ़ी सारी चीज़ें जो कि इन्होंने क्वेश्चंस उठाए जो सोसाइटी में जो छोटी सोच थी ना उस चीज़ के ऊपर काफ़ी सारे क्वेश्चंस इन्होंने उठाए। उसके बाद प्रेमचंद ने काफ़ी सारे एंथोलॉजीज, काफ़ी सारे संकलन लिखे हिंदू में, साथ ही साथ उर्दू में, हिंदी के साथ उर्दू में भी लिखे। और इनका फेमस वर्क कौन सा है, गोदान और बड़े भैया, और काफ़ी सारे इन्होंने लिखे हैं, काफ़ी सारे वो सब फेमस है, लेकिन हमें जो मोस्टली यहाँ पे देखे गए वो यहाँ पर गोदान और बड़े भैया को देखा गया। उसके बाद अदर नोटेबल राइटर जो हैं हिंदी के वो हैं सुमित्रा नंदन पंत, रामधारी सिंह दिनकर, हरिवंश राय बच्चन, जिन्होंने यहाँ पर मधुशाला लिखी थी, ठीक है। नेक्स्ट एक one of the fame most famous female writer है हिंदी की, ये इंपॉर्टेंट थिंग है गाइज, लिखो जल्दी से। एक मोस्ट फेमस फीमेल राइटर है हिंदी की, वो कौन थी ट्वेंटियथ सेंचुरी की, महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा इंपॉर्टेंट है बहुत, ठीक है, काफ़ी सारी इन्होंने चीज़ें लिखी हैं।
और इन्हें पद्म विभूषण भी दिया गया। साथ ही साथ इन्होंने पद्म विभूषण किस चीज़ को पर दिया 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 गया, क्योंकि इन्होंने जो सोसाइटी में वीमेंस है उनकी कंडीशंस को हाईलाइट करके चीज़ों को बताया था, then इसी के बेसिस पे इनको पद्म विभूषण भी दिया गया। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है हमारा Bengali, Odia and Assamese literature. अब ट्वेंटी सेंचुरी में जो डेवलपमेंट हुआ बंगाली लिटरेचर का, ये बिल्कुल बराबरी का था उर्दू और हिंदी का, हिंदी के साथ। अब जो डिस्ट्रीब्यूशन था इस लिटरेचर का, ये काफ़ी ज़्यादा इसको एस्टेब्लिशमेंट हुआ बैप्टिस्ट मिशन प्रेस के साथ हुआ सिर एट सिरमपुर यानी बंगाल, और एक इंग्लिशमैन ने इसका एस्टेब्लिशमेंट किया था। इंग्लिशमैन कौन है? विलियम कैरी, और सन 1800 में इसका एस्टेब्लिशमेंट किया गया। उसके बाद कैरी जो है ये भी रिस्पॉन्सिबल थे, एक बुक लिखी इन्होंने, एक जो बुक, कौन सी बुक लिखी, बंगाली की ग्रामर की, ग्रामर ऑफ बंगाली बुक लिखी। साथ ही साथ इन्होंने ये भी चीज़ पब्लिश करी, जो इंग्लिश बंगाली डिक्शनरी है उसको भी यहाँ पर पब्लिश करा गया विलियम कैरी के द्वारा। ठीक, ऑल्दो यहाँ पे कुछ लॉट ऑफ एंशिएंट और मिडिवल लिटरेचर है बंगाली में, काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एंशिएंट मिडिवल लिटरेचर्स हैं, जैसे कि मंगल कव्याज हो गया है, एग्जिस्ट करा, और जो नाइनटीन सेंचुरी से पहले यहाँ पर ये पूरी तरह से पब्लिश नहीं हुआ था, लेकिन बाद में ये अच्छी तरीके से वर्क करा। नाउ अब जो राजा राम मोहन रॉय हैं, ये अमंग्स द फर्स्ट थे जिन्होंने बंगाली में लिखा और इंग्लिश में लिखा। साथ ही साथ जो इनका वर्क था वो काफ़ी ज़्यादा हद तक पढ़ा गया। उसका जो कंटेम्प्रेरी राइटर्स हैं वो कौन है? ईश्वर चंद्र विद्यासागर, और यहाँ पर हमारे ईश्वर चंद्र, यहाँ पर ईश्वर चंद्र विद्यासागर और साथ ही साथ अक्षय कुमार दत्ता। यहाँ पे गाइज मिसिंग एक लाइन, मैं आपको यहाँ पे आप इग्नोर करना इसे, मैं भी आपको यहाँ बताता हूँ। जो हमारे कंटेम्प्रेरी राइटर्स हैं ईश्वर चंद्र विद्यासागर और उसके साथ साथ अक्षय कुमार दत्ता। अब यहाँ पे जो बंकिम चंद्र चटर्जी जी की बात हो रही है, ये भी एक बंगाली लिटरेचर थे, ठीक है, और इन्होंने क्या लिखा था, इनका एक वर्क था मोस्ट फेमस वर्क आनंद मठ, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ, और वंदे मातरम भी एक नेशनल सॉन्ग देखा गया इनकी नॉवल से, जो है कि यहाँ पर एक उदाहरण बताया गया। नाउ जो फर्स्ट इंडियन थे जिन्होंने नोबेल प्राइज़ जीता वो कौन से थे, इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो थे Bengali writer Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore is the one who won Nobel Prize, ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखना। और जो इन्होंने अवार्ड मिला था बंगाली मास्टरपीस के लिए, जो ये अवार्ड किस चीज़ के लिए मिला था, Bengali masterpiece, and that is Gitanjali in 1913, for which he got the, he won the Nobel Prize. उसके बाद मिडिवल पीरियड की बात करें, मिडिवल पीरियड में जो आसामीज लिटरेचर है, अब यहाँ पर हम क्या क्या कर रहे थे, बंगाली, उड़िया, आसामीज। अब हमने बंगाली पढ़ा, आसामीज की बात करें, आसामीज लिटरेचर डोमिनेट करी जाई थी बुरांजीज यानी कोर्ट ऑफ क्रॉनिकल्स के द्वारा। क्रॉनिकल्स यानी कि जो हमारे इतिहास उसकी तरह यहाँ पर जो है इन सब चीज़ों से डोमिनेट करी गई थी। इन सारे ऑफिशियल वर्क्स के यहाँ पर अलावा देखें तो शंकर देव हैं, इन्होंने काफ़ी सारे डिवोशनल सॉन्ग्स को कंपोज करा आसामीज में।
उसके बाद ईस्ट ऑफ इंडिया की बात करें तो सीजनल कॉर्पस जो है यहाँ पर आया कम यहाँ पर ओडिया लिटरेचर से, ठीक है। उसके बाद जो फर्स्ट वर्क था जो कि आया सरला दास, सरल दास। और मिडिवल पीरियड में एक one of the outstanding writer कौन थे, वो थे उपेंद्र भांजा, ठीक है, जिन्होंने 1700 में चीज़ें लिखी थी। अब मॉडर्न पीरियड की बात करें तो राधा, यहाँ पे राधानाथ राय, साथ ही साथ फ़कीर मोहन सेनापति, इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें बनाई जो कि आज तक ये याद करे जाते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा Gujarati, Rajasthani and Sindhi literature. Now we will cover this. तो अब यहाँ पे हम लोगों ने पहले भी पढ़ा जो भक्ति मूवमेंट था अपने पीक तक पहुँचा गुजराती में, गुजरात में जो है अब भक्ति मूवमेंट काफ़ी ज़्यादा अपने पीक तक पहुँचा और काफ़ी सारे लिटरेचर को अफेक्ट करा। उसके साथ साथ जो नरसिंह मेहता थे एक वेरी पॉपुलर थे, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थे इस एरिया में। इन्होंने कंबाइन करे काफ़ी सारे डिवोशनल सॉन्ग्स लॉर्ड कृष्णा के लिए, ठीक है, विथ लोकल फोक ट्रेडिशंस। उसके बाद जो लेटर पीरियड था उसमें क्या देखा गया, पोइट्री बाय नर्मद और प्रोज देखी गई गोवर्धन राम के द्वारा, जिन्होंने काफ़ी सारे जो क्लासिकल गुजराती नॉवल लिखे। अब सरस्वती चंद्र, जो कि यहाँ पर एक सरस्वती चंद्र जो लिखा गया था, एक ये टेलीविज़न सीरीज़ भी बना, ठीक है। उसके बाद जो पिनेकल ऑफ सक्सेस है, जो हमारा पीक है, शिखर था सक्सेस का गुजराती लिटरेचर में, एकदम पीक पे जब कब पहुंचा हमारा गुजराती लिटरेचर, वो जो लिटरेचर था अचीव करा गया बाय डॉक्टर के एम मुंशी के द्वारा, जिन्होंने काफ़ी सारे फिक्शन और नॉन फिक्शन हिस्टोरिकल वर्क करे। उसके साथ एक फाइनेस्ट नॉवल है इनकी, वो है पृथ्वी वल्लभ, इनकी डॉक्टर के एम मुंशी की एक फेमस नॉवल है। उसके बाद जो मिडीवल राजस्थानी लिटरेचर है, जो इससे पूर्ण जो काफ़ी सारे जो डायलेक्ट्स थे उनके मेन फॉर्म्स बताए गए हैं फिक्शनल राइटिंग, जैसे कि दिंगल और पिंगल, यहाँ पर काफ़ी सारे जो राजस्थानी लिटरेचर यहाँ पर देखे गए। उसके बाद जो मोस्ट फेमस टेक्स्ट है इस कॉन्टेक्स्ट का वो है धोला मारू। उसका जो स्टोरीज थी राजस्थानी राइटर्स की वो ज़्यादातर ओरल हुआ करती थी, मुँह बोली हुआ करती थी और स्प्रेड करी जाती थी ब्रेड, यानी कवियों के द्वारा स्प्रेड करी जाती थी, जो कि गाते थे वीर कया, पोइटिक सॉन्ग्स, जो कि विजय के ऊपर, विनिंग के ऊपर पोइटिक सॉन्ग्स उन चीज़ों को गाया गाया करते थे। वो सारी चीज़ें जो हैं राजस्थानी राइटर्स में बताई गई। उसके बाद जो लिटरेचर था सिंधी, ठीक है, आप सिंधी की बात हो रही है, सिंधी लिटरेचर था, ये काफ़ी ज़्यादा डीपली इन्फ्लुएंस करा गया दो रीजन्स के द्वारा, राजस्थानी और गुजरात। टू प्रोमिनेंट नेम्स जो हैं हिंदी सिंधी लिटरेचर के वो हैं देवन कौरमल और साथ ही साथ Mirza Kalich Beg. Now come to the Kashmiri literature. Kashmiri literature को कवर करते हैं आप। जैसे कि हम लोगों ने पहले पढ़ा कि जो अर्लीस्ट टेक्स्ट था वो कश्मीरी का, वो क्या था, हमने, हमने अभी पहले भी कश्मीरी के बारे में पढ़ा है ना। अब जो कश्मीरी लिटरेचर जो पहले उसमें जो एक कश्मीर फेमस जो वहाँ का लिटरेचर था वो क्या था, कल्हन रजत रंगी, जो कि लिखा गया है SANSKRIT में, रज, रजत रंगानी जो कि यहाँ पर SANSKRIT में लिखा गया है। अर्ली मिडिवल पीरियड की बात करें जब भक्ति मूवमेंट जो है अपने पीक पर पहुंचा, जो कश्मीरी लैंग्वेज देखी गई फर्स्ट फीमेल पोएटेस के द्वारा, जैसे कि यहाँ पर नाम बताया गया लाल देद के द्वारा, जो कि एक शैविती मिस्टिक थी। अब शैवित के बारे में आप लोग बताओगे मुझे, क्योंकि मैंने काफ़ी बार, कम से कम दस बार कवर कर चुका है इसके बारे में। सो, जो अनदर इंटरेस्टिंग पर्सन है कश्मीरी लिटरेचर के वो हैं नूरदीन, जिन्हें पॉपुलरली कहा जाता है नंद ऋषि।
और यहाँ पर इन्होंने क्या करा है, हिंदी और इस्लामिक एलिमेंट्स को साथ में लिखा है अपनी पोइट्री में। उसके बाद जो पॉलिटिकल पावर थी वो उन्होंने पास करा डोगरा फैमिली को एक जो है जम्मू में एटीन एटीन फोर्टी सिक्स में, और कश्मीर जो है वो फिर क्या हुआ, डोगरी लैंग्वेज का यहाँ पर देखना पड़ा, डोगरी लैंग्वेज यहाँ पर फॉलो करनी पड़ी। नाउ पंजाबी लिटरेचर, अब जो इट, ये जो लिटरेचर है कंपोज करा गया है दो मेजर स्क्रिप्ट्स में, पर्शियन और गुरुमुखी में। एक जो ग्रेटेस्ट टेक्स्ट है इस वर्ल्ड का, यानी कि जो रिलीजियस बुक है सिख की, वो है आदि ग्रंथ, जो कि मेजोरिटी है वो इसकी गुरुमुखी स्क्रिप्ट में है। साथ ही साथ ये कंप्राइज करता है, इसमें कबीर के दोहा हैं, दादू नानक की यहाँ पे हिंदी में और ब्रज में चीज़ें लिखी गई हैं, और ये एक वेरी कंपोजिट टेक्स्ट है। अब गुरु गोबिंद सिंह जो हैं, जिन्होंने कंट्रीब्यूट करा आदि ग्रंथ में, जो कि यहाँ पर अभी हमने आदि ग्रंथ के बारे में पढ़ा, एक रिलीजियस बुक है सिख की, और यहाँ पे इन्होंने गुरु गोबिंद सिंह ने एक और चीज़ लिखी सव्यास पोइट्री पंजाबी में। उसके बाद जो लोकल लिटरेचर है ये काफ़ी ज़्यादा देखा गया लव स्टोरीज़ में, एपिक्स जैसे कि यहाँ पर सोहनी माहीवाल, ससी पुन्नू और वेरी फेमस हीर रांझा जो कि कंपोज करा गया वारिस शाह के द्वारा, यहाँ सब में लव स्टोरीज देखी गई। उसके बाद जो सूफी पोइट्री थे बाबा फरीद और बुल्ले शाह, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुए लोगों के बीच में। और जो मॉडर्न पंजाबी लिटरेचर है ये काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट करा गया नेशनलिस्टिक राइटिंग एक भगत सिंह के द्वारा। भगत सिंह जिनका रंग दे बसंती चोला जो है क्लासिकल एग्जाम्पल बना और आज भी यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है। उसके बाद जो आज के टाइम के मॉडर्न राइटर्स हैं पंजाबी लिटरेचर के, वो हैं doctor Mohan Singh and Puran Puran Singh. Now the last topic of our lecture, of our today's lecture is Marathi literature. Now we will cover the Marathi literature. तो गाइज आप यहाँ तक आए हो तो जल्दी से थम्स अप कर दो, और आपको सारी चीज़ें अगर समझ में आ रही हैं तो आप थम्स अप करके दिखाओ, और साथ ही साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम्स होती है then you can comment also. Now start the start the this topic Marathi literature. जो ओल्डेस्ट नोन वर्क है मराठी का, यहाँ पर थर्टीथ सेंचुरी से देखा गया बाय सेंट जनेश्वर, जो कि यहाँ पर ज्ञानेश्वर भी कहे जाते हैं। अपार्ट फ्रॉम हिम, इनके बाद जो सेवरल सेंट जैसे कि नामदेव, सेन, गो, गोरा काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थे इस पीरियड से, इस पीरियड के। जो ओल्डेस्ट नॉन फीमेल राइटर है वो है जनाबाई। बट जो मोस्ट फेमस सेंट है महाराष्ट्र के, यहाँ पर सिक्सटीन सेंचुरी के, वो हैं एकनाथ, ठीक है, जिन्होंने काफ़ी सारी कमेंट्रीज लिखी भगवत पुराण के ऊपर, साथ ही साथ रामायण। और ये कंपोज करेगा इनके वर्क वर्नैकुलर लैंग्वेज, यानी कि जो हमारी एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक रीजन की जो लैंग्वेजेस होती हैं उनको उनमें कंपोज करेगा। And then he became a very popular, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुए लोगों के बीच में, और इनके जो गाने हैं वो अभी तक गाए जाते हैं। अब तुकाराम रामदास जो है एक अदर नोटेबल, एक अदर फेमस भक्ति पोएट्स थे। उसके बाद जो one of the greatest nationalistic figure कौन कौन से हैं, नेशनलिस्टिक, ग्रेटेस्ट नेशनलिस्टिक फिगर हैं बाल गंगाधर तिलक, एंड जिन्होंने पब्लिश करा रीजनल न्यूज़पेपर केसरी, ठीक है, मराठी में। अब कंटेम्प्रेरी मराठी पोएट्स कौन कौन से हैं, M G Ranade, G G T Madhukar and K T Telang. तो गाइस यहाँ पर हमने चैप्टर नंबर थर्टीन को कंप्लीट कर लिया, चैप्टर नंबर थर्टीन को फिनिश कर दिया।
नाउ अब हम कवर क्या करेंगे, अपना जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम लोग अपना चैप्टर नंबर 14 को स्टार्ट करेंगे, स्कूल्स ऑफ फिलोसफी, और पूरा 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 ट्राई करेंगे कि हम लोग चैप्टर नंबर 14 को एक ही लेक्चर में ख़त्म करें। Then उसके बाद चैप्टर नंबर 15 को भी एक लेक्चर में ख़त्म करें, चैप्टर नंबर 16 को भी एक ही लेक्चर में ख़त्म करें। और उसके बाद जो फेस्टिवल है, फेस्टिवल चैप्टर हमारा काफ़ी ज़्यादा वाइडर चैप्टर कह सकते हो ना। फिर उसमें क्या होगा, we we need to cover this in a several lectures, तो उसे हम लोग ज़रूरत है कि हम लोग उसे काफ़ी सारे लेक्चर्स में कवर कर पाएँ, क्योंकि अगर हम चीज़ों को ऐसे हड़बड़ी में पढ़ रहे हैं तो चीज़ों को समझ में नहीं आएगा। अगर हम चीज़ों को अच्छी तरीके से टैकल करके चलेंगे, अच्छी तरीके से जो समझ के चलेंगे, तो चीज़ें जो है काफ़ी ज़्यादातर काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक ध्यान में रह सकती हैं। आपने जैसा देखा होगा, पूरी सीरीज़ देखी होगी। अगर आप बुक उठा के देखते हो, मैं तो कहता हूँ आप बुक उठा के ज़रूर देखो और साथ में सीरीज़ देखो, पेंसिल उठाओ और बुक में देखो और साथ ही साथ वीडियोस को प्ले करो और धड़ाधड़ पढ़ते जाओ, नॉन स्टॉप पढ़ते जाओ, लगातार रेस्ट लो पाँच पाँच मिनट का हर वीडियो के बाद, धड़ाधड़ पढ़ते जाओ और जल्दी जल्दी अपने कंप्लीट करो, क्योंकि इसी तरीके से सीरीज़ तैयार करी गई। आप बुक देखोगे तो कहोगे यार कोई चीज़ छूटी भी नहीं है। तो गाइस यहाँ पर ये ट्रू है बिल्कुल, यहाँ पे कोई चीज़ छोड़ी नहीं गई है और आपके लिए काफ़ी ज़्यादा डीप डीप कंटेंट मैंने तैयार करा है। काफ़ी ज़्यादा जो है कोशिश करिए कि जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हों वो मैं आपको यहाँ पर दे सकूँ। आपको जैसा कि मैं हर लेक्चर में कहता हूँ, आपको सिर्फ इतना करना है, जैसे मैं यहाँ पर आपके लिए लेक्चर को बनाने के लिए अगर टाइम यहाँ पर अपना टाइम स्पेंड कर रहा हूँ तो आपको टाइम स्पेंड करना है इससे नोट्स बनाने में, ठीक है। अगर आप नोट्स बना के चलते हो, अगर आप ध्यान से सुनना, नोट्स बना के चलते हो तो यहाँ पर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो काफ़ी ज़्यादा जो आपके लिए काफ़ी हद तक आसान हो जाएगा चीज़ों को मल्टीपल टाइम रिवाइज करना, ठीक है। क्योंकि आप जब रिवीजन के लिए बैठोगे तो आप देखोगे यार पूरी 400 पेज की, 450 पेज की बुक थोड़ा ना लेके बैठ सकते हो। तो आपको क्या करना होगा, आप नोट्स इसलिए तो वर्क करते हैं कि अगर नोट्स इसलिए काम आते हैं कि आप नोट्स बना के चलोगे ताकि आप जो है रिवाइज कर सको मल्टीपल टाइम्स, ठीक है। और जितनी बार आप रिवीजन करोगे उतनी चीज़ें क्लियर होंगी and then you will be able to solve any of the questions regarding Indian art and culture, ठीक है। आप बिल्कुल सक्षम हो जाओगे, आप हर एक क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे अगर आप डीपली इस चीज़ को देखोगे तो। डीपली लेक्चर्स पढ़ो, डीपली अपने लेक्चर्स देखो, डीपली अपने नोट्स बनाओ, नोट्स बनाते रहो, नोट्स साथ साथ बनाते रहो एंड उसे मल्टीपल टाइम रिवीजन करते रहो। तो गाइस यहाँ पे होता है हमारा आज का लेक्चर खत्म। मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए बाय बाय।